हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो welcome to Shiksha Dham. आज की वीडियो है corporate account का एग्जाम पोस्टपोन्ड हो गया था, जिसकी वजह से मैंने बीच में कुछ फिर क्लासेस भी नहीं बनाया उसके ऊपर। नई डेट शीट आ चुकी है जिन बच्चों का एग्जाम पोस्टपोन्ड हुआ था, जो 17 को था वो 26 को होगा एग्जाम, बोला गया है। जो 17, मैं सिर्फ corporate account की बात करूंगा और लॉ की। जो 17, जो आज एग्जाम होना था वो होगा 26 को, टाइम मिल गया अच्छा खासा। और जो 19 को था वो 2/8 को होगा, 2 अगस्त। यानी सर लॉ का 2 अगस्त को हो गया और कॉर्पोरेट का 26 जुलाई को हो गया पेपर। तो मैं लिख देता हूं कि अब नाउ प्रोग्राम जिसका भी एग्जाम था मैं बेसिकली लिख देता हूं bcom प्रोग्राम वालों का पेपर एग्जाम 26 जुलाई 7 को है और bcom अगेन प्रोग्राम, ये लॉ की बात कर रहा हूं, ये है हमारा 2/8 को, ठीक है। ये बात नोट कर लीजिए, ये सिर्फ प्रोग्राम। ऑनर्स वालों का डेट शीट पे कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि ऑनर्स वालों का जो एग्जाम था ऑलरेडी 22 से था। तो मैं bcom ऑनर्स वालों का बात करूं, एग्जाम ऑनर्स वालों का corporate account का, दैट इज ये है हमारा 22 तारीख को, ठीक है ना। 22 अभी जो अपकमिंग है, आज 17 हो गई है, 18 19 20, 5 दिन बचे हैं। उसके अकॉर्डिंगली मैं हर बार वीडियो बनाता हूं, हर बार कोशिश करता हूं थोड़ा सिंपली रखने के लिए। तो यूनिट 1 के अंदर अब जो आपको चैप्टर प्रैक्टिस करना है, मैं कुछ टास्क दे रहा हूं आपको, उसके अकॉर्डिंग कर लेना। जो चैप्टर आपने छोड़ने नहीं है, करने ही करने हैं। मैं पहले पूरा पूरा लिख देता था, अब सिर्फ यही चैप्टर आपने करने हैं। जिन बच्चों ने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा, स्टिल वो पढ़ के बहुत अच्छा कर सकते हैं। जैसे कौन कौन सा chapter sir? Redemption of preference share, देखो वन शॉट वीडियो में भी डाला है, बोनस वन शॉट वीडियो में डाल दिया मैंने, रिवीजन क्लास भी डाल दी है, उनसे भी देख के कर सकते हो। बाय बैक नहीं डाला है, बहुत बच्चे डिमांड कर रहे हैं, इसका वन शॉट वीडियो बहुत जल्दी आ जाएगा। इसके बाद आपका ईसॉप और इसके बाद आपका लास्ट अंडरराइटर। पहले यूनिट में से ये करें, बाकी के पॉइंट छोड़ सकते हैं, शेयर कैपिटल वगैरह ये छोड़ सकते हैं, डिबेंचर विबेंचर छोड़ सकते हैं आप। आप इनको करते हैं तो सर इसको करने में हालांकि खूब सारे चैप्टर हैं, आपके 2 दिन में ये पूरा यूनिट खत्म हो जाएगा आराम से। मैं कह रहा हूं 4 से 5 घंटे टाइम देने को, तब जाके 2 दिन में आपके खत्म होंगे। और 4 से 5 घंटे से ज्यादा भी देना पड़ सकता है आपका। ये तीनों चैप्टर तो आपके एक दिन में खत्म हो जाएगा और ये दोनों चैप्टर एक दिन में खत्म हो सकता है बड़े ही आराम से। तो जो चीजें मैं बता रहा हूं आपको उसको उसी से फॉलो करिएगा। ये तीनों इकट्ठा करिएगा आप और इन दोनों को अलग-अलग कर सकते हैं, या इन दोनों को अगर लगे कि ज्यादा टाइम कंज्यूम कर रहे हैं तो इन दोनों को स्किप करके अगला कर सकते हैं। अब इसमें से क्या करना है सर, एक फाइनल अकाउंट एक ईपीएस, ठीक है, एक सीएफएस कैश फ्लो स्टेटमेंट। 25 नंबर का चैप्टर है तो मैं रिस्क भी नहीं लेना चाह रहा इसमें सर। अब इसके अंदर फाइनल अकाउंट तो सर एक दिन में पॉसिबल नहीं है, लेकिन जिन बच्चों ने अगर मेरे स्टार्टिंग के लेक्चर देख के समझ ले और करना चाहे तो कर सकते हैं। बाकी सर ईपीएस को बिल्कुल नहीं छोड़िएगा, इसकी वीडियो भी मैं बहुत जल्दी लेके आ रहा हूँ। वैसे लाइव क्लासेस के अंदर तो पूरी हो चुकी है, अब मैं लेके आऊँगा। डेट शीट चेंज होने के बाद थोड़ा बहुत मैं भी रिलैक्स सा हो गया, अरे यार डेट शीट एक्सटेंड हो गई, नहीं तो मैं बहुत अच्छे फ्लो में चल रहा था, डेली रिवीजन वीडियो भी डाल रहा था। अगेन आएगा, प्रोग्राम वाले बच्चे भी थोड़े से ऐसे हो गए कि यार अब डेट शीट आएगी, चल अब देखेंगे। अब I don't know कि कितने दिन की छुट्टी पड़ रही है इसके बीच बिटवीन द, ये नहीं पता। सीएफएस ऑलरेडी डन है, इसका वन शॉट वीडियो आना है। एफए ये, ये कर लीजिए, ये करने के बाद आपके 25 कंप्लीट हो जाते हैं और इसको करने के बाद आपके 15 कंप्लीट हो जाते हैं, ठीक है। यूनिट नंबर 3 में दो ही चैप्टर हैं, एक है valuation of goodwill और एक है वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स। सर दोनों ही कर लीजिए, दोनों ही आसान है, वन डे का चैप्टर है सर, वन डे में इजीली हो जाएगा। ये चैप्टर आपके ऊपर डिपेंड करता है। ईपीएस तो मैं कहूँगा सर सिर्फ 2 आवर्स में हो जाएँगे ईपीएस, और क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा ईपीएस में से, 2 घंटे में हो जाएगा, ठीक है। यूनिट नंबर 4 में से सिर्फ करिए आप इंटरनल reconstruction और नंबर 2 कर लीजिए परचेज कंसिडरेशन, एमलगमेशन में परचेज कंसिडरेशन और बायर की बुक करिए, सिर्फ बायर की बुक कर लीजिए, ठीक है, ये कर लीजिए। सर कितने टाइम लगेंगे इनको करने में, मैं मान के चलूं तो 1 डे इनफ है, ठीक है। तो कितने दिन हो गए सर? 2 दिन, इसके ऊपर आप 2 1 3, 3 और 1 4 और यूनिट 5, और इसको भैया 5 दिन बचे हैं, 17 को तो एग्जाम है, वो कितनी जल्दी जल्दी कर सकते हैं। कौन सा बिल्कुल नहीं छोड़ना, ये सर 20, सभी 20-20 के हैं, ये 25 और 15 का है, जो कि du ने सिलेबस में बताया हुआ है। सर क्या नहीं छोड़ना बिल्कुल भी आसान है। फर्स्ट यूनिट को एक बार को अगर ज्यादा टाइम लग रहा है तो आप प्रायोरिटी बेसिस पे क्या उठाएँगे। अब देखिए दो तरीके के बच्चे हैं, जिनका ग्यारहवीं, आ, ट्वेल्थ क्लास के अंदर कंपनी अकाउंट स्ट्रांग था वो तो यहीं से उठा के चले, फटाफट फटाफट हो जाएगा। जिनका कंपनी अकाउंट स्ट्रांग नहीं था वो क्या करें, सबसे पहले चैप्टर कौन सा उठाएँ सर, ये वाला उठाएँ, क्योंकि ये थोड़ा सा पार्टनरशिप बेस पे है और इजीली समझ में आ जाएगा। उसके बाद कुछ चैप्टर चूज करें, मैं अलग मार्कर से हाईलाइट ही कर देता हूं। तो सर जिनका कंप-, जिनका कंपनी स्ट्रांग नहीं था तो वो क्या उठा ले सर, यूनिट नंबर 3 और फिर ईपीएस उठा ले, फिर सीएफएस उठा ले और फिर इंटरनल reconstruction उठा ले। मैं जो बता रहा हूं ये चैप्टर आप कर लेंगे और एक थ्योरी, ठीक है। तो 20 नंबर और 20 40 60, फिर भी आपके 70-80 नंबर बन, बन जाते हैं 100 में से। तो यही चैप्टर सिर्फ करके जाएँगे तो important chapter है। लेकिन जिन बच्चों ने, अगेन मैं हर वीडियो में कहता हूं, जिन बच्चों ने पूरा का पूरा पढ़ा हुआ है, no need to selective approach, आप पूरा रिवाइज करिए अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
जिन बच्चों का कंपनी है वो यहीं से स्टार्ट करें और सीक्वेंस में जाए। जिन बच्चों का कंपनी नहीं है ये वाला पोर्शन कर लें, इस चैप्टर को स्किप कर दें, सिर्फ पहला ही क्वेश्चन होगा, जिसे अगर थ्योरी आ जाती है तो बहुत अच्छी बात है। और थ्योरी भी ऑलमोस्ट मैंने क्लास के अंदर आ, कल थ्योरी की वीडियो मैं डाल दूंगा, कौन कौन से important है, मैंने लिखवा तो दिया है बच्चों को, मैं वीडियो डाल दूंगा, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर <clears throat> जल्दी वीडियो डाल दो। मैंने कहा कि भाई वीडियो डालने का जो प्रोसेस है बिल्कुल मैं स्पीडली रख रहा हूं, ऐसा कोई भी दिन नहीं है जिस दिन मैं टेस्ट नहीं रख रहा, जिस दिन वीडियो। तो आप टेस्ट भी जरूर आइए। देखिए आप टाइम बिल्कुल मत खराब करिए, भले ही टेस्ट मैं ले रहा हूं तो आप आइए, आप गलत करिए, नेक्स्ट डे मैं आंसर भी अपलोड कर रहा हूं, मैच कर लीजिए भैया मैंने क्या गलती करी थी। तो शायद जो बच्चे अभी तक टेस्ट भी दे रहे होंगे काफी बेनिफिट मिल रहा होगा उनको, आप कमेंट में जरूर बताइएगा जो बच्चे दे रहे होंगे। अब बात करते हैं एक हम अभी एंड टाइम पे मैंने कहा कि जो बच्चे, काफी बच्चे कहते हैं कि सर हमें सारे चैप्टर इकट्ठा मिल जाए, प्लेलिस्ट नहीं मिल रहा, इस तरीके से नहीं हो रहा, तो उन बच्चों को हमने कहा भैया कोर्स बाय कर लो। कोर्स बाय करने के बाद बच्चों ने कहा कि सर अब तो एंड टाइम बचा, अब नहीं हम अगले सेमेस्टर में खरीदेंगे। और बच्चों की बात हंड्रेड परसेंट ठीक है, अभी कहां से लेंगे। और हमारे पास कुछ मजबूरी होती है कि एप्लीकेशन हमारा थर्ड पार्टी से टाइप होता है, थर्ड पार्टी से टाइप होने के बाद उनकी कमीशन, उनकी फीस, वो कोर्स फ्री में एक्ट, मैं भी चाहूँ ना कि मैं खुद कोर्स फ्री में ले लूँ, नहीं ले सकता, एक्टिवेशन चार्जेस वगैरह सारी चीजें होती है। तो मैंने क्या करा, बच्चों के लिए सिर्फ एग्जाम टाइम चल रहा है, यूट्यूब वाले भी हमारे स्टूडेंट हैं, और मैं कहता हूं कि यूट्यूब पे अगर आपको प्लेलिस्ट अच्छे से देखना आता है तो आराम से देख सकते हो और सारी चीजें मिल जाएगी आपको, कोई दिक्कत ही नहीं होना आपको, सारे चैप्टर्स में डाल रहा हूं। लेकिन फिर भी बच्चे चाहते हैं कि हमें नोट्स मिल जाए, कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन करना चाहते हैं। और काफी बच्चों का ये था कि सर हमारा फाइनेंशियल कंडीशन इतना ठीक ही नहीं है, हम ले ही नहीं सकते, तो मे भी शायद उनके लिए पाँच सौ रुपये बहुत ज्यादा हो और कुछ बच्चों के लिए ज्यादा भी नहीं है। तो मैं सिर्फ कॉर्पोरेट का, कंपनी लॉ का भी लेके आऊंगा इसी तरीके से। तो उन बच्चों के लिए मैंने क्या करा है स्पेशली, एक मैंने दिमाग में आइडिया आया, अगर आपको अच्छा लगे तो आप करिएगा, क्योंकि मैं कोई चीज ना ऐसा नहीं करना चाहता कि मैं आपके ऊपर एहसान कर रहा हूं। कोई चीज मैं आपके ऊपर कर दूं ना तो वो एक एहसान वाली बात हो जाएगी कि मैं आपके ऊपर एहसान कर रहा हूं। मैंने कहा कि चलो मैं आपको फ्री में कोर्स दे रहा हूं, तो एक एहसान वाली बात हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं कुछ बीच में ना कुछ बाउंडेशन मॉनेटरी का रहता है तो वो बेनिफिशियल रहता है, लेकिन बच्चों के पास इस टाइम पे पैसे नहीं है और पैसे पेमेंट करना भी ठीक नहीं है क्योंकि तीन से चार दिन एग्जाम के बताएं। तो मैं बच्चों के मॉनेटरी बेनिफिट नहीं, सोशलिस्ट बेनिफिट मैं इसके अंदर करूंगा। अब इसके अंदर क्या है कि मैंने क्या करा, सिंपल सी बात है, आपको क्या करना है, मैं एक डिस्क्रिप्शन में, कमेंट के डिस्क्रिप्शन में जिन बच्चों को डायरेक्टली लेना है तो सर आपको कोर्स का प्राइस पता है और वो आप आराम से ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब जो बच्चे को जेन्युइनली देखो जो नीडेड है, जो प्राइस पे कर सकते हैं प्लीज आप पेमेंट करके लीजिए। जो बच्चे जेन्युइनली बोलते हैं कि सर हमारे प्राइस पेमेंट नहीं कर सकते इस तरीके से, उन बच्चों को कहना चाहूंगा कि आप ना अपन जो हमारा एक डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा उसके अंदर आपको एक पोस्टर गिवन होगा, लाइक एक पोस्टर हमने बनाया है जिसके अंदर हमने रखा है कोर्स का प्राइस, ठीक है ना। इसके अंदर हमने क्या रखा है, कोर्स का प्राइस रखा हुआ है। आपने क्या करना है, ये जो वीडियो आप देख रहे हो इस वीडियो का लिंक और वो अपने कॉलेज के सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी स्टूडेंट, ट्वेंटी स्टूडेंट को फॉरवर्ड करना है। आपने बीस दोस्तों को फॉरवर्ड करना है जो ये वीडियो के लिंक, एक मान लेते हैं कि बच्चों को मैंने टास्क दे दिया एक तरीके से, जो क्योंकि जो जेन्युइन होगा, देखो हम मैं बोलूं कि हर किसी के लिए फ्री है तो वो भी चीजें एक बेकार है कि भैया बच्चा पढ़ रहा है नहीं, लिख रहा है नहीं और फ्री दे दिया, कोई बेनिफिट नहीं ले रहा। मैं चाहता हूं जो जेन्युइनली एक टास्क कंप्लीट करे जिससे लगे कि भैया मुझे जरूरत है, मुझे भी लगे कि उस बच्चे को जेन्युइनली जरूरत थी उस चीज की तो उसने लिया। बाकी यूट्यूब पे सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। ट्वेंटी अपने स्टूडेंट को फॉरवर्ड करेंगे और उन ट्वेंटी का स्क्रीनशॉट लेंगे। क्या क्या फॉरवर्ड करना है सर, ये आपका वीडियो का लिंक, ये वीडियो का लिंक और प्लस दूसरा आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, गूगल ड्राइव में इमेज है, एक गूगल ड्राइव में इमेज है, वो अपने बीस दोस्तों को भेजेंगे और स्क्रीनशॉट करके जो नीचे नंबर गिवन है उस पर आप सेंड कर देंगे बीस के बीस इमेज, और आप बोलेंगे सर हमने अपने बीस दोस्तों को भेज दिया, तो आपको जो है कोर्सेस मात्र ट्वेंटी नाइन रुपीस या उससे भी कम हो सकता है कि हम कोशिश करेंगे कि आपका कोर्स हम एक्टिवेट कर दें, अपने पॉकेट से पेमेंट कर दें ट्वेंटी नाइन। आप वहां पे भेज दीजिए और उनसे बोलिए सर मैंने अपने बीस दोस्तों को करा था, सर ने ऐसे बोला था, हमारी फाइनेंशियल पोजीशन ठीक नहीं थी तो इस वजह से मैंने ये टास्क कंप्लीट कर लिया है, आप मुझे ये कोर्स एक्टिवेट कर दीजिए। तो आपका ये कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट एक्टिवेट हो जाएगा। बाकी सर आपके सामने जी जो बच्चे कैपेबल है पेमेंट करने के लिए उन बच्चों को मैं सलाह दूंगा कि आप पे करके खरीद सकते हैं। अदरवाइज जो बच्चे यूट्यूब पे अच्छे से पढ़ रहे हैं कंटिन्यूसली वो यूट्यूब पे पढ़ते रहे, मैं किसी को कोई फोर्सफुली नहीं कहूंगा। तो ये यूनिट जो मैंने बताया इसका ध्यान रखिएगा, और इसके साथ साथ फिर मैं और वीडियो आपके लॉ के ऊपर भी लेके आऊंगा। तो इसी तरीके से मैंने आपको इसका भी बता दिया, लॉ के ऊपर भी आऊंगा। एक तरीके से ये हो गया रेफरल प्रोग्राम। रेफरल का मतलब अपने दोस्तों को आपने शेयर किया, आपको एक पांच सौ रुपए का रिवॉर्ड यानी कैश जो आप पेमेंट करते हो वो आपका पांच सौ रुपए का अर्निंग हो गया, रेफरल प्रोग्राम। इसके साथ साथ हमने क्या किया हुआ है, बहुत टाइम से चल रहा है वैसे, जो बच्चा अभी देखिए अभी एग्जाम है वो अर्निंग वाली बात नहीं बताऊंगा अभी कि बच्चों को रेफर करिए तो उसमें कुछ वो सब चीजें नहीं करेंगे। अभी आप अपने स्टडी के लिए टास्क कंप्लीट करिए, आपका कोर्स हो जाएगा, पढ़ने वाले बच्चे सिर्फ, ठीक है। और बाकी मैंने आपको ये बता दिया। कल मैं एक और वीडियो लेके आऊंगा लॉ के ऊपर स्ट्रेटेजी बना के। वैसे लॉ का तो टाइम बहुत बढ़ गया है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूंगा, क्योंकि दो तारीख अगस्त में ऑनर्स का भी है, अगस्त में उसका भी है, बढ़ गया है, फिर भी मैं उसके ऊपर भी स्ट्रेटेजी बना के लाऊंगा। होपफुली आपको इस वीडियो से हेल्प मिल रही होगी और मेरे स्टडी प्लान से थोड़ा बहुत भी आपको वैल्यू मिल रहा हो। मार्केट के अंदर टेन ईयर अवेलेबल है, प्रैक्टिस करने के लिए मैंने बताया हुआ है, और टेन ईयर के लिए मैंने बोला है कि सर आपको शिवदास का शिवदास का खरीदना है। और शिवदास के अगर मैं बात करूं, फोन नंबर अगर आपके नियर बाय शॉप पे मिल जाएगी हंड्रेड परसेंट मिलेगा, अगर नहीं है तो मैं फोन नंबर उनके मेन सेल्स मैनेजर का दे देता हूं। क्या नाम है भाई उनका सेल्स मैनेजर का नंबर? सेल्स मैनेजर का ग्रीस जी नाम है, काफी टाइम से मिलना हो नहीं रहा इनसे। ग्रीस जी है, seven zero triple one four seven four seven six three zero. Video लंबी हो गई है, उसके लिए देखो इन्फॉर्मेशन में कई बार हो जाती है, मैं फ्लो फ्लो में ना कई बार टॉपिक के बियॉन्ड भी चले जाता हूँ, ये मेरी आदत है, मैं सोचता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कवर करने का। उसके लिए देखिए मैं बोल सकता हूँ कि भाई ये नेचर है, थोड़ा बहुत आपको तो झेलना पड़ेगा कह लो। ये नंबर है, ग्रीस जी है, इनसे कांटेक्ट करिए, घर पे कुरियर हो जाएगा आपका। 10 से 6 का टाइमिंग कांटेक्ट कर लीजिए और बोल सकते हैं शिक्षा धाम या मेरा नाम बोल सकते हैं, जो मैक्सिमम डिस्काउंट पॉसिबल होगा वो मिल सकता है। या मैं कहूंगा नियर बाई जिस मर्जी शॉप पे चले जाइए, जो बुक स्टोर है, कॉलेज में हो कहीं भी हो, बोलिएगा शिवदास का corporate account का टेन ईयर दीजिए, उसी के नोट्स और उसी के सारे मैंने यूट्यूब पे भी क्वेश्चंस कराए हुए हैं, बच्चे नोट्स मांगते रहते हैं, ठीक है। पीडीएफ का चक्कर नहीं है, आपको बुक लेना पड़ेगा। तो होपफुली आपको मेरी वीडियो समझ में आ भी रही होगी और आप अच्छे से पढ़ भी रहे हो। मैं देख रहा हूँ बच्चों के बहुत सारे कमेंट भी आते हैं, लेकिन कुछ बच्चों के डाउट्स रह जाते हैं जो कि यूट्यूब पे करना पॉसिबल नहीं है, वो बच्चे रेफर करके भी ले सकते हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हाँ, आप देख रहे हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि 60% से ऊपर इनफैक्ट ज़्यादा वो स्टूडेंट हैं जो कि पढ़ते तो हैं हमसे और उनको समझ में भी आ रहा है, लेकिन वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। शायद में भी वो भूल जाते हो कि पढ़ने के टाइम पे ध्यान ना रहता हो, इतना ध्यान नहीं रहता हो, लेकिन वीडियो वो प्रॉपर देखते हैं। तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब भी करिए, उससे थोड़ा बहुत मोटिवेशन भी मिलेगा और हमारे चैनल का जितनी ज़्यादा रीच होगी हम उतने ज़्यादा सारे सब्जेक्ट्स के टीचर आप तक ला पाएंगे। Thank you so much.